उत्तर प्रदेश में नए shiksha seva chayan aayog को लेकर पूरा जो ड्राफ्ट है वो जारी कर दिया गया है। उत्तर प्रदेश shiksha seva chayan aayog विधेयक 2023, यानी कि कुछ बदलाव करते हुए पूरा ड्राफ्ट जारी किया गया है, जहां पर सभी चीज़ें स्पष्ट कर दी गई हैं कि आयोग किस तरह से काम करेगा, कौन-कौन सी भर्तियां करेगा, सब कुछ स्पष्ट इस वीडियो में किया गया है। सब कुछ हम आपको बताने वाले हैं कि प्राथमिक के लिए कौन एलिजिबल रहेगा, कौन नहीं रहेगा, सब कुछ स्पष्ट है। चलिए वीडियो को लाइक और ऐसी ही अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले आपको बता दें कि आप धैर्य रखकर इस वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि काफ़ी लंबी ये पीडीएफ है और इसमें काफ़ी ज़्यादा जानकारी है। तो अगर आप भी शिक्षक बनना चाह रहे हैं उत्तर प्रदेश में, चाहे प्राथमिक, उच्च प्राथमिक, माध्यमिक, एलटी, कुछ भी, तो आपको यह वीडियो पूरा देखना ज़रूर चाहिए। देखिए, यहाँ पर बताया गया है कि 1973 द्वारा शासित जितने भी विश्वविद्यालय से संबंध, चाहे वो अशासकीय सहायता प्राप्त महाविद्यालय, सहायता प्राप्त अल्पसंख्यक महाविद्यालय, इंटरमीडिएट शिक्षा अधिनियम, ये सभी देखिए जितने भी अल्पसंख्यक हैं, ठीक है, और प्राथमिक विद्यालय हैं, ठीक है, बेसिक के हैं, ठीक है, बेसिक शिक्षा परिषद प्रयागराज वाले जो विद्यालय हैं, ये सभी जो है ये अब आयोग के अंडर में आ चुके हैं। जी हाँ, आगे इस पेज में आप बढ़ेंगे तो और डिटेल्स पे आप देखिए कि अल्पसंख्यक प्राथमिक विद्यालय उत्तर प्रदेश, ये देखिए सब यहाँ पर दिया हुआ है। सारे अनुदेशक जितने भी हैं जो इस तरह के प्रशिक्षण संस्थान हैं, अटल आवासीय विद्यालय हैं, सरकारी औद्योगिक राज्य राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान हैं, इस तरह के जितने भी हैं सब इस आयोग के अंडर आएंगे। यानी इसमें जो चयन की प्रक्रिया होगी वो उत्तर प्रदेश शिक्षा seva chayan aayog अब करेगा। फिर इन्हीं चीज़ों को थोड़ा सा विस्तार करते हुए अलग-अलग तरीके से बताया गया, जिसमें से उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद द्वारा संचालित जितने भी विद्यालय हैं, यानी कि प्राथमिक पीआरटी की जो वैकेंसी है वो भी इसमें शामिल की गई है, तो वो भी जो है आयोग करेगा। इसके अलावा जूनियर भर्ती, माध्यमिक भर्ती, ये सभी भी आयोग करने वाला है। अगले पेज में भर्ती को लेकर बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ें स्पष्ट की गई हैं, जैसे कि, अ, यहाँ पर बताया गया है कि नियमावली का तात्पर्य धारा 28 के अधीन बनाई गई नियमावली से है। इसमें बताया गया है कि भर्ती का वर्ष का तात्पर्य किसी कैलेंडर वर्ष 1 जुलाई को प्रारंभ होने वाली 12 माह की अवधि से है, ठीक है। यानी कि जो, जो आपका कैलेंडर है वो आयोग के माध्यम से लगभग 1 जुलाई के आसपास जारी कर दिया जाएगा, जिसमें सभी भर्तियों का यहाँ पर जो जानकारी है वो दी जाएगी। फिर जानकारी इसमें दी गई कि इसमें एक अध्यक्ष होंगे, 12 सदस्य इसमें रहेंगे। ठीक है, ये सदस्यों के बारे में जानकारी दी कि उनका जो कार्यकाल है तीन वर्ष पाँच वर्ष रहेगा, आगे उन्हें बढ़ाया या घटाया भी जा सकता है। देखिए, तरह तरह के शिक्षकों की भर्ती होगी, उसके लिए अभ्यर्थियों का परीक्षा का आयोजन भी होगा, किसी किसी शिक्षक भर्ती में साक्षात्कार भी करवाया जाएगा। ठीक है, तो ऐसे में आयोजन जो है वो अभ्यर्थियों का साक्षात जो है वो नियुक्ति के लिए सर्वाधिक जो भी चीज़ें उपयोग वाली है वो पैनल और सूची जो है वो सभी आयोग तैयार करेगा और उसी के आधार पर सभी चीज़ें यहाँ पर की जाएंगी। ये भी यहाँ पर जानकारी दी गई। और इसमें एक सबसे महत्वपूर्ण जानकारी ये दी गई कि देखिए यहाँ पर नियुक्ति प्राधिकारी ऐसी सूचना प्राप्त करें कि 30 दिनों के भीतर ऐसे चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र जारी करेगा और विहित तिथि के अंदर कार्यभार ग्रहण करवाना होगा। यानी कि अगर आप चयनित हो गए, मान लीजिए फाइनल रिजल्ट आ गया, आप चयनित हो गए, तो 30 दिनों के भीतर ही उन उस अभ्यर्थी को नियुक्ति पत्र देते हुए कार्यभार ग्रहण करवाना होगा। ये भी इस आयोग में मेंशन किया गया है। फिर देखिए यहाँ पर यह भी बताया गया है कि उत्तर प्रदेश में जो अध्यापक पात्रता परीक्षा होगी यानी कि यूपीटेट, उसका भी संचालन जो है वो यही आयोग यहाँ पर करवाएगा। और इसके बाद चयनित अभ्यर्थियों की नियुक्ति के संबंध में जो संस्तुति है वो भी यहीं पर आयोग जो है वो फाइनल करने वाला है। जो भी आगे यहाँ पर भविष्य में भर्तियां होंगी, ठीक है, तो चाहे उसमें जो नियुक्ति प्राधिकारी होगा या प्रबंध तंत्र होगा या प्राधिकृत अधिकारी होगा, जो भी विद्यमान होगा, वो भर्ती वर्ष के दौरान रिक्तियों की संख्या, संस्था के प्रधान पद के विभिन्न किसी पद की स्थिति जो है वो उसकी जानकारी रखेगा, कैटेगरी वाइज रखेगा और हर वर्ष लगभग उन रिक्त सीटों की जो सूचना है वो ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी की जाएगी। यहाँ पर आयोग जो भी परीक्षाएं आयोजित करेगा या साक्षात्कार का आयोजन करवाएगा, अगर उसमें सरकार के पूर्व अनुमोदन से जो भी नियमावली कोई नई बनती है, कुछ भी होता है, कुछ भी नया बदलाव किया जाता है, तो उसे उसमें संशोधन करने का आयोग को अधिकार भी दिया गया है। तो दोस्तों इस तरह से कुछ इसमें सुधार किए गए हैं, कुछ नए बदलाव भी किए गए हैं। और जानकारी के अनुसार ऐसा है, अब इसमें राज्यपाल जी के सिग्नेचर होने हैं, उसको फाइनली पास होने के बाद ये जल्द ही आने वाले कुछ ही महीनों में उत्तर प्रदेश में कार्य करने लगेगा आयोग। और उसके कार्य करने के बाद तुरंत आपको यूपीटेट सबसे पहले देखने को मिलेगा। इसके बला इसके अलावा जो पुरानी भर्तियां पहले से रुकी हुई हैं, चाहे वो टीजीटी पीजीटी की हो, चाहे वो असिस्टेंट प्रोफेसर की हो, ये सभी भर्तियां जो हैं वो शुरू होने के आसार दिख सकते हैं। तो बड़ी अपडेट है, आगे ऐसी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें।